नमस्ते दोस्तों, मैं अनुराधा आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल golu ki saoji rasoi में। आज हम एक डिश बनाने वाले हैं। आज हम बनाने वाले हैं कढ़ी। आपने बहुत बार कढ़ी खाई होंगी, लेकिन आज हम जो कढ़ी बनाने वाले हैं वो थोड़ी अलग है, क्योंकि आज की कढ़ी बनने वाली है aam से। ये kachha aam है, इसको हमें पहले पकाना है। तो इसको पकाने के लिए मैंने ये डब्बे में पानी डाल दिया है और aam भी डाला हुआ है। ये मैं कुकर में पका लूँगी। Aam को पकाने के बाद हम इसका छिलका और इसकी जो गुठली रहती है उसको अच्छे से साफ कर लेंगे। छिलके को ऐसे हाथ से ही साफ कर लेना है। अगर ज़्यादा छिलका इसमें आएगा तो फिर वो कड़वाहट आती है, इसलिए छिलके को ऊपर से ही निकालना और ये इसकी जो गुठली है वो भी अच्छे से साफ कर लेना। ये देखो, यहाँ पे मैंने छिलके भी निकाल लिए हैं और ये गुठली भी हाथ से अभी मैं साफ कर लेती हूँ अच्छे से। अभी ये जो aam का पानी मैंने निकाला हुआ है वो मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी मिक्सी के जार में। और इसके साथ अब मैं डालने वाली हूँ यहाँ पे दो चम्मच बेसन। दही के कढ़ी में जब जैसे हम बेसन लगाते हैं वैसे ही इसमें भी बेसन लगाना है। स्वादानुसार नमक और थोड़ी सी हल्दी। इसको अभी मैं एक चक्कर घुमा लूँगी। ये देखो, ये मैंने घुमा के ला लिया, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। ये थोड़ा सा गाढ़ा है इसलिए मैं इसमें और पानी डाल देती हूँ। ये पतला चाहिए तो यहाँ पे मैं पूरा मिक्सी का जार भर कर पानी इसमें डाल देती हूँ। पूरा धो के पानी डाल दिया है। अभी इसे हमें तड़का देना है, तो उसके लिए मैंने गैस पर एक गंज रख दिया है और उसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा तेल। आधा चम्मच तेल इसमें डालूंगी। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। उसके साथ ही हम इसमें डालेंगे लहसुन। तो यहाँ पे मैंने सात आठ लहसुन की कलियाँ साफ करके काट करके रखी थी, वो मैं इसमें डाल रही हूँ। और इसके साथ अभी मैं इसमें डालूंगी कड़ी पत्ता। ये दस बारह कड़ी पत्ते लिए हुए हैं, वो भी मैंने इसमें डाल दिए। और यहाँ पे मैंने तीन चार हरी मिर्च ली हुई है जो बड़ी-बड़ी तोड़कर इसमें डाल दी है। ये तड़का जब तैयार हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे ये aam वाला पानी। कढ़ी में यहाँ पे तड़का लग चुका है। ये थोड़ा सा गाढ़ा है इसलिए मैं इसमें और थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ।
बस हो गया ये। अभी इसको हमें उबलने के लिए रख देना है। हम जब भी दही की कढ़ी करते हैं तो उसमें मीठा नहीं डालते हैं, लेकिन ये तो aam की कढ़ी है और aam बहुत ज़्यादा खट्टा रहता है, इसलिए इसको थोड़ा खट्टा मीठा बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे गुड़। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ये 100 ग्राम गुड़। अभी गुड़ आप कम ज़्यादा कर सकते हो क्योंकि aam भी थोड़ा कोई कम खट्टा रहता है, कोई ज़्यादा खट्टा रहता है। आप अपने हिसाब से गुड़ इसमें डालिए और इसको अभी ऐसे ही 10 मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ देंगे ताकि ये गुड़ भी इसमें मिक्स हो जाएगा और कढ़ी भी पक जाएँगी। ये देखो, ये कढ़ी हमारी पक चुकी है, बहुत ही मस्त दिख रही है, बहुत टेस्टी लगती है ये। तो ये बन गई हमारी खट्टी मीठी तीखी aam वाली कढ़ी, बहुत ही टेस्टी लगती है। हमारे यहाँ पे जब भी aam मिलते हैं ये कढ़ी बनती बनती है। तो आप भी ये कढ़ी एक बार ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी। Thank you.